दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके इस अपने YouTube channel Raza interior में। और दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं एक बहुत ही ज़बरदस्त PVC Ceiling Design, जो कि दोस्तों हमने 10 बाई 10 के एक रूम में PVC Ceiling Design जो है तैयार किया है। इस वीडियो को आप शुरू से आखिर तक देखिए। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल का आइकन को दबा लीजिए आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए। तो चलिए दोस्तों without wasting any time video शुरू कर लेते हैं। दोस्तों इस सीलिंग में जो बॉर्डर बनाया गया है दोस्तों, ये 15 इंच का पैनल जो है वो लगा हुआ है, यानी 15 इंच का ब्राउन कलर का पैनल जो है वो वुडन शेप शेड में लगा हुआ है। तो इसको आप देख सकते हैं, ये पूरा चारों तरफ से हमने बॉर्डर दिया है दोस्तों वो 15-15 इंच का, क्योंकि 10 बाई 10 की सी, सीलिंग है तो चारों तरफ जो है वो स्क्वायर शेप में पूरा एरिया जो है आता है। तो वहाँ पर ये डिज़ाइन जो है वो बहुत ही ज़बरदस्त लगेगा दोस्तों। आगे पूरा लास्ट तक वीडियो को देखते रहिए, पूरा डिज़ाइन के बारे में आपको जो है वो नॉलेज मिलेगी। बीच में जो आप पैनल लगे देख रहे हैं दोस्तों, ये हमारा आठ फुट चार इंच का पैनल जो है वो लगा हुआ है, वाइट कलर वाला जो पैनल है। बाकी बीच में बीच में हमारा बीस बीस इंच का पैनल जो है वो आया है। तो उसका भी पूरा डिज़ाइन जो है वो पैनल का वाइट पैनल जो आप देख रहे हैं, इसका पूरा डिज़ाइन आप देख सकते हैं। चारों तरफ से मैंने आपको डिज़ाइन जो है वो दिखा दिया है। दोस्तों जितने भी हमारे भाई PVC Ceiling वर्कर हैं या जो लोग PVC Ceiling कराना चाहते हैं तो उनको डिज़ाइन के बारे में बहुत अच्छे से जो है वो पता चल पाएगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहें। खर्च के बारे में भी आपको बताऊंगा कि एक दस बाय दस के रूम में PVC Ceiling का कितना खर्च आता है। अब वाइट कलर के पैनल के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं दूसरा हमारा एक और बॉर्डर आया है, जो कि हमारा अट्ठारह इंच का बॉर्डर हमने दिया है यहाँ पर। ये भी हमारा डार्क ब्राउन कलर का पैनल है जो कि वुडन शेड में है। तो वो यहाँ पर आप देख सकते हैं चारों तरफ हमने ये अठारह अठारह इंच का जो है वो बॉर्डर दिया है। तो उसके बाद में यहाँ पर चारों बॉर्डर में हमने दो दो बॉक्सेस जो हैं वो दोस्तों दिए हैं और 21-21 इंच के बॉक्सेस जो है वो लगाए हुए हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। आगे मैं दोस्तों आपको लाइटिंग भी ऑन करके दिखाऊंगा, जो स्ट्रिप लाइट के लिए जगह दी गई है बॉर्डर में, दोनों बॉर्डर में स्ट्रिप लाइट के लिए जगह दी गई है वो भी आपको दिखाऊंगा। तो यहाँ पर स्ट्रिप लाइट जो है वो ऑन कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बाहर वाला जो हमारा बॉर्डर है जो कि चारों तरफ की दीवार से लगा हुआ है, तो उसमें जो हमारी स्ट्रिप लाइट की जगह दी गई थी वो तीन तीन इंच हमने जगह दी थी। जैसे मान लीजिए अगर 12 इंच पर हमने जो है वो इसका पैरामीटर से जाल जो है वो बांधा था, तो तीन तीन इंच की कॉप दे करके पूरा 15 इंच का हमारा पैनल जो है वो लगा है। तीन तीन इंच की यहाँ पर कॉप जो है वो आ गई है, यानी स्ट्रिप लाइट के लिए जगह जो है वो दी गई है। तो हमने यहाँ पर वॉर्म वाइट कलर की स्ट्रिप लाइट जो है वो दी है, यानी येलोइश टाइप कुछ आप बोल सकते हैं इसको। तो वो हमने यहाँ पर लाइट दी है। अंदर की तरफ आप देख सकते हैं हमने ब्लू कलर की लाइट दी है दोस्तों, जो कि काफ़ी ज़बरदस्त जो है वो लग रही है और इस पूरी सीलिंग को दोस्तों बहुत अच्छा लुक जो है वो दे रही है। दोस्तों एक चीज़ और आपको बताना चाहूँगा कि देखिए पीओपी सीलिंग और PVC Ceiling दोनों में कुछ डिफरेंस ये होता है, डिज़ाइन वाइज आपको बता रहा हूँ कि देखिए पीओपी सीलिंग जो होती है वो कलर करा, जब आप उसको कलर कराएंगे तभी वो अच्छी लगेगी, बिना कलर कराए वो अच्छी नहीं लगती है। मतलब पूरी सीलिंग जो है वो वाइट नज़र आती है, या जब आप उसमें स्ट्रिप लाइट ऑन करेंगे तभी वो अच्छी लगेगी। लेकिन PVC Ceiling में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जब आप लाइटिंग ऑन करते हैं तो और भी ज़्यादा खूबसूरत हो जाती है। लेकिन लाइटिंग ऑफ रह, रहते हुए भी जो आपकी सीलिंग है वो बहुत ज़्यादा अच्छी जो है वो लगती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बॉर्डर में अंदर की तरफ चार लाइट जो है वो बॉक्सेस के अंदर जो है वो दी गई है। ये डिज़ाइन दोस्तों बिल्कुल ही डिफरेंट जो है वो बनाया गया है। ऐसे हमने और भी बहुत सारे डिज़ाइन पहले बनाए हुए हैं। ये एज डिमांड ऑफ ऑनर है, उनको ये डिज़ाइन बहुत ज़्यादा जो है पसंद आया है, तो उन्होंने इस डिमांड की जो है इस डिज़ाइन की जो है वो डिमांड की थी, तो उनको ये डिज़ाइन जो है वो बना करके दे दिया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कितना ज़बरदस्त डिज़ाइन जो है वो बन करके तैयार हुआ है। वॉल पर दोस्तों आपको दिखा देता हूँ, वॉल पर जो हमने यहाँ पर देखिए दोस्तों wallpaper जो है वो इंस्टॉल किया है। तो अगर आप चाहते हैं pvc ceiling कराना या पीवीसी wallpaper जो आते हैं दोस्तों वो इंस्टॉल कराना चाहते हैं तो आप करा सकते हैं। दीवार पर भी देखिए कितना ज़बरदस्त wallpaper जो है वो इंस्टॉल किया गया है। दोस्तों अब फाइनली प्राइस के बारे में बात कर लेते हैं। अगर आप pvc ceiling कराना चाहते हैं तो आप एक सौ बीस रुपये पर स्क्वायर फुट के हिसाब से अभी का ये रेट आपको बता रहा हूँ। देखिए रेट बाद में कम बढ़ती भी हो सकते हैं। तो जब आप ये वीडियो अभी देख रहे हैं तो उसका टाइम भी आप देख लें। अगर आजकल में ये यानी वीडियो डालने के आजकल में ही आप इस वीडियो को देख रहे हैं या दो चार दिन दस पाँच दिन बाद तक भी आप देख रहे हैं तो एक सौ बीस रुपये पर स्क्वायर फुट के हिसाब से आप करा सकते हैं। लेकिन अगर आप इस वीडियो को वन मंथ के बाद आप देख रहे हैं या आफ्टर टू मंथ थ्री मंथ आप देख रहे हैं तो उसके बाद का जो रेट होगा दोस्तों वो लेटेस्ट वीडियो में आपको बताया जाएगा। तो आप ध्यान रखें कि जो अभी का रेट मैं आपको बता रहा हूँ एक सौ बीस रुपये पर स्क्वायर फुट सीलिंग का रेट, तो वो विद मटेरियल वो आपको पड़ेगा अभी एक सौ बीस रुपये पर स्क्वायर फुट, यानी एक कमरा आपका जो है वो सीलिंग बारह हज़ार रुपये में जो है वो तैयार होगी दस बाई दस की। तो आप इस चीज़ का भी ध्यान रखेंगे। दोस्तों अगर आप वर्क कराना चाहते हैं तो आप दिल्ली, गाजियाबाद, नोएडा और गुड़गांव में जो है वो वर्क करा सकते हैं। चंडीगढ़ और मोहाली में, पंजाब में आप जो है पंजाब मोहाली में आप वर्क जो है वो करा सकते हैं। और हमसे कांटेक्ट करने के लिए दोस्तों नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कॉन्टैक्ट नंबर मैंने प्रोवाइड करा दिया है, या स्क्रीन पर जो नंबर आपको दिखाई दे रहा है वहाँ पर जाकर आप जो कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। निन्यानवे दस अट्ठाईस पचहत्तर चौदह इस नंबर पर आप जाकर जल जो है कॉन्टैक्ट हमसे कर सकते हैं। wallpaper के लिए या pvc ceiling के लिए आप ज़रूर से हमसे कॉन्टैक्ट करें और अपना वर्क जो है वो करा सकते हैं दिल्ली, गाजियाबाद, नोएडा और गुड़गांव में। देखिए दोस्तों अगर किसी वजह से आपकी कॉल जो है वो रिसीव नहीं की जाती है, क्योंकि एक दिन में बहुत सारी कॉल्स जो है वो आती हैं, तो अगर किसी भाई की जो है वो कॉल रिसीव नहीं की जाती है तो आप हमारे इंस्टाग्राम अकाउंट को जरूर फॉलो करें। वहाँ पर आप हमें मैसेज करेंगे, आपके मैसेज का तुरंत ही जो है वो रिप्लाई जो है वो किया जाएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम अकाउंट, टेलीग्राम चैनल और Facebook Page का लिंक जो है मैंने नीचे प्रोवाइड करा दिया है, तो वहाँ पर जाकर आप ज़रूर से फॉलो करें।